हेलो साथियों, हेलो मेरी प्यारी सिस्टर, आज की इस वीडियो के माध्यम से एक बार पुनः आपका भाई चंदन आपके साथ जुड़ चुके हैं। मेरी प्यारी सिस्टर, जितने भी ANM के हैं, बिहार स्वास्थ्य विभाग की तरफ से एक बार पुनः आप लोगों के लिए बहुत ही ज़रूरी, बहुत ही इम्पोर्टेंट ANM के लिए नोटिस जारी किए गए हैं। खास करके उन सभी एएनएमओ के लिए जो आठ हज़ार आठ सौ तिरपन वैकेंसी जो आया था इसके अंतर्गत नौकरी कर रहे हैं या फिर सेकेंड लिस्ट का इंतजार कर रहे हैं, उनके लिए भी तो ये बिल्कुल रूप से इम्पोर्टेंट नोटिस जारी किया गया। अब ये नोटिस अचानक क्यों जारी किया गया इसके बारे में जानना होगा, आखिर मकसद क्या है इसके बारे में जानना होगा, आखिर अंदर अंदर क्या हो रहा है नहीं हो रहा है इस नोटिस से क्लियर पता चल रहा है। तो बिल्कुल रूप से आपके लिए ये ऑफिशियल नोटिस है, डायरेक्ट लेकर चलता हूँ ऑफिशियल नोटिस पर और इस नोटिस को पूरी डिटेल्स में हम लोग समझते हैं और सारे के सारे सिस्टर इस वीडियो को एक दूसरे के पास शेयर करेंगे जिससे उन लोगों को भी पता चल सके कि इस नोटिस का मतलब क्या है। चलिए हम आपको पूरी जानकारी कंप्लीट करते हैं। तो साथियों, मैं आ चुका हूं ऑफिशियल नोटिस पर और ये नोटिस आप लोग देख सकते हैं, राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार की तरफ से ये नोटिस जारी किए गए हैं। ये नोटिस कब जारी किया गया तो उन्नीस पाँच दो हज़ार तेईस के डेट में ही जारी किया गया, यानी कि पाँच सात दिन पहले ये नोटिस जारी किए गए थे। अब इस नोटिस में क्या लिखा हुआ है उसको हम लोग समझते हैं। लिखा हुआ है संजय कुमार सिंह भारतीय प्रशासनिक सेवा कार्यपालक निदेशक है और सेवा में सभी सिविल सर्जन सह सदस्य सचिव जिला स्वास्थ्य समिति बिहार, यानी बिहार के जितने भी सिविल सर्जन सर हैं, जितने भी हॉस्पिटल हैं, जहां जहां ANM कार्यरत हैं, सभी सिविल सर्जन सह सदस्य सचिव को ये नोटिस लिखे गए हैं। इस नोटिस का सब्जेक्ट क्या है, विषय क्या है, उसको हम लोग समझते हैं। विज्ञापन संख्या पाँच दो हज़ार इक्कीस, पाँच दो हज़ार इक्कीस जो कि आपका विज्ञापन था आठ हज़ार आठ सौ तिरपन का, के विरुद्ध चयनित एवं कार्यालय आदेश संख्या चार ट्रिपल थ्री दिनांक इक्कीस अक्टूबर दो हज़ार बीस द्वारा जिलों में पदस्थापित ANM के पूर्व में कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान सेवा देने संबंधी विवरण उपलब्ध कराने के संबंध में। साथियों, यहाँ से कह रहे हैं कि थोड़ा बड़ा कर लेते हैं कि महाशय, महाशय उपर्युक्त विषय विषयक आप अवगत हैं कि राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार के विज्ञापन संख्या पाँच दो हज़ार इक्कीस द्वारा आठ हज़ार आठ सौ तिरपन ANM के रिक्त पदों को विज्ञापित किया गया था। यानी कि ये कह रहे हैं कि आपको मालूम ही होगा, आप अवगत हैं, आपको मालूम होगा विज्ञापन संख्या पाँच दो हज़ार इक्कीस निकाला गया था जिसमें आठ हज़ार आठ सौ तिरपन ANM के लिए रिक्त पदों पर विज्ञापन जारी किया गया था, जिसके विरुद्ध चयन प्रक्रिया पूर्ण करते हुए, यानी कि इसके लिए पूरी चयन प्रक्रिया पूर्ण करते हुए कार्यालय आदेश संख्या चार तिरपन थ्री दिनांक इक्कीस दस दो हज़ार बाईस द्वारा आठ हज़ार पाँच सौ सत्रह चयनित ANM को जिलों जिलों स्वास्थ्य संस्थानों में पदस्थापित किया गया।
यानी कि आठ हज़ार आठ सौ तिरपन वैकेंसी निकाले गए थे, जिनमें से आठ हज़ार पाँच सौ सत्रह का मेरिट लिस्ट जारी करके इनको सभी जिलों में स्वास्थ्य संस्थानों में नियुक्ति दे दिया गया है। उक्त के आलोक में अनुरोध है कि विज्ञापन संख्या पाँच दो हज़ार इक्कीस के विरुद्ध इसके विरुद्ध चयनित एवं कार्यालय आदेश संख्या चार तिरपन थ्री दिनांक इक्कीस अक्टूबर दो हज़ार बाईस के द्वारा जिलों में पदस्थापित वैसे ANM जिनकी सेवा राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार द्वारा समय समय पर निर्गत आदेश के अनुपालन में कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान ली गई है कि विवरण संलग्न प्रपत्र क में भरकर ईमेल आईडी इतना पर उपलब्ध कराने का सुनिश्चित करें। और यानी कि ये कह रहे हैं कि जो इस विज्ञापन के अंतर्गत 8,517 कैंडिडेट जो चयनित किए गए उनको जो जिलों में नियुक्ति किया गया है उन सभी कैंडिडेटों के द्वारा अगर कोविड नाइन्टीन महामारी में अगर उनकी सेवा लिया गया है, कोरोना के टाइम में अगर उनकी सेवा लिया गया है, तो ऐसे सभी कैंडिडेटों का डिटेल्स, नाम, एड्रेस, पता सब कुछ भर करके इस ईमेल आईडी पर उपलब्ध कराने को कहा किया गया है। सभी सिविल सर्जन, डॉक्टर, सभी जितने भी बिहार राज्य के हैं सभी जगह किया गया। और यहाँ पर एक फॉर्मेट जारी किया गया है, ये फॉर्मेट आप लोग देख सकते हैं, ये ये देख सकते हैं भोजपुर जिला की तरफ से फाइनली पच्चीस पाँच दो हज़ार तेईस को जारी किया गया है। वैसे ये नोटिस पहले का ही है जो राज्य स्वास्थ्य समिति के द्वारा जारी किया गया था। यहाँ पर देख सकते हैं राज्य स्वास्थ्य समिति के द्वारा ये नोटिस जारी किया गया उन्नीस पाँच दो हज़ार तेईस को ही ये। और साथ ही दोस्तों इसमें ये ये यहाँ पर संलग्न किया गया है, इसमें ये संलग्न किया गया है कि इसमें बताना है कैंडिडेटों का, ये बताना है राज्य स्वास्थ्य समिति के द्वारा ये नोटिस दिया गया। ये ये राज्य स्वास्थ्य समिति विज्ञापन संख्या पाँच दो हज़ार इक्कीस के विरुद्ध चार त्रिपल थ्री दिनांक इक्कीस अक्टूबर दो हज़ार बीस द्वारा जिलों में, यहाँ पर देखिए दो हज़ार बाईस होगा हमको लगता है, क्योंकि चार त्रिपल थ्री ये दो हज़ार बाईस में ज्वाइनिंग किया गया है। जिलों में पदस्थापित ANM के पूर्व में ANM के पूर्व में कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान सेवा देने संबंधी विवरणी, यानी कि जो यहाँ पर सेवा दिया गया था सभी ANM का डिटेल्स यहाँ पर मांगे गए हैं। इसमें सभी ANM का रोल नंबर देना है, उनका नाम देना है, कोविड नाइन्टीन के दौरान कार्यरत जिला का नाम, स्वास्थ्य संस्थान का नाम, कार्यावधि कैसे रहा और कोई अभियुक्ति है तो वो इसमें भर करके देना है। तो ये नोटिस जो है स्वास्थ्य राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार की तरफ से जारी किया गया है। अब आपके मन में प्रश्न आता होगा कि आखिर ये नोटिस क्यों जारी किया गया है, इस नोटिस का क्या मतलब हो सकता है। तो साथियों आपको यहाँ पर जानकारी अवगत करा दूँ कि कोविड नाइन्टीन में कितने ANM कार्य किए हैं उन सभी का डिटेल्स मांगा जा रहा है। इसलिए मांगा जा रहा है कि अभी आपने देखा ही है कि आठ हज़ार सॉरी दस हज़ार सात सौ नौ ANM का जो वैकेंसी निकाला गया है BTSC ANM के तहत, उसके अंतर्गत कुछ ऐसे ANM हैं जो कोविड नाइन्टीन के टाइम में जॉब लिए थे और कोविड नाइन्टीन के टाइम में इन लोगों ने सेवा दिया था। तो इन लोगों ने अभी वेटेज के चलते, अपनी अंक के चलते हाई कोर्ट में हाई कोर्ट में केस भी दर्ज किए हैं। तो हो सकता है कि राज्य स्वास्थ्य समिति डिटेल्स मांग रहे होंगे कि कितने ऐसे ANM हैं जो कोविड नाइन्टीन के टाइम में काम किए हैं, उन सभी का भी जानकारी दीजिए, जिससे कि उन लोगों को अगर विचार करने के बाद अगर कोई सोल्यूशन निकलता है तो इन लोगों को वेटेज दिया जा सके। क्योंकि ये जो केस है ये सिर्फ BTSC के लिए तो किया गया ही, मेन मकसद बीटीएससी को ही किया गया, लेकिन इसके साथ साथ बिहार हेल्थ डिपार्टमेंट को भी इसमें इंक्लूडिंग किया गया। बहुत सारे डिपार्टमेंट को, सचिव को, सेक्रेटरी को, चेयरमैन को देखे ही होंगे, पिछले वीडियो में हमने आपको दिखाए थे। तो हो सकता है कि इन लोगों को केस में कुछ जवाब देना हो गया होगा या फिर कुछ ऐसी जानकारी देना हो गया होगा, इसके वजह से भी मांग सकता है। तो ये सारी यहाँ पर चीज़ें हो सकती है, बाकी तो डिपार्टमेंट पर डिपेंड करता है कि इनकी क्या मकसद है। दूसरी बात ये भी हो सकता है कि इन लोग को डिटेल्स चाहिए कि आखिर ANM कितने हैं जो कोविड नाइन्टीन नाइन्टीन के टाइम में काम किए थे और ये जो लोग कहाँ कहाँ काम किए थे, कितने कार्य किए हैं अभी तक में, ये भी डिटेल ये भी डिटेल्स मांगने का मकसद इन लोगों का हो सकता है। तो ये नोटिस है। तो अब आप लोग जितने भी कोविड नाइन्टीन टाइम में काम किए थे उन सभी का डिटेल्स आप लोग को अब भेजा जा रहा है। अब देखिए, ये डिटेल्स से आप लोग को कोई ये नहीं होना है, जो कैंडिडेट कार्य नहीं किए होंगे ANM में, ANM जो कोविड नाइन्टीन टाइम में, तो उसको कोई दिक्कत नहीं, जो कार्य किए होंगे उसको भी कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि आप कार्य किए हैं तो आपको किसी न किसी तरह का से फ़ायदा ही मिल सकता है। क्योंकि अगर ये नोटिफिकेशन मांगा गया है तो एक अच्छी बात है कि आप कार्य किए हैं तो उसका जानकारी भी होना चाहिए जिला राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार को। तो चलिए, एक अच्छी अपडेट थी जो हम आपको बता दिए। साथियों, इससे संबंधित कोई नई जानकारी, कोई नई अपडेट आती है तो सबसे पहले मैं आपके पास जानकारी पहुंचाता हूं। अगर आपको भी वीडियो अच्छा लग रहा है तो शेयर कर दीजिएगा सब जगह, और कोई डाउट, कोई मन में प्रश्न हो तो कमेंट करेगा, हम आपके लिए फिर से एक नई वीडियो जल्दी लेकर के आएंगे। आज की इस वीडियो में इतना ही रहने देते हैं। हाँ, एक बात और, आप लोग चैनल को देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हो, थोड़ा सा सब्सक्राइब कर दीजिए, सपोर्ट कर दीजिए, जिससे कि नए नए वीडियो बनाएंगे तो आपके पास पहुंचेगा और हमें भी थोड़ा अच्छा लगते रहता है। चलिए वीडियो को समाप्त कर देता हूँ। Thank you.